हेलो यूवर्स आज हम देखते हैं कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन कैसे सॉल किया जाता है एक्जाम्पल के लिए हमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन ले रहे एक स्क्वेर प्लस 9x प्लस 20 इकोल टो 0 इसका अंसर आता है या इसके रूट आते है x इकोल टो माइनस 4 और माइनस 5 अब देखिए हम ये क्याल्सी पे कैसे सॉल करते हैं क्याल्सी पे मोड जब दबाते हैं तो एक मेनू लिखाए जाता है मेनू में आप्शन 5 में देखिए एक्वेशन तो यहाँ पर 5 दबाईए 5 दबाने के बाद देखिए 3 नमबर पर quadratic equation है तो 3 दबाए अबी A, B और C की value find out करने है तो इधर देखिए यह x square का coefficient हो गया A और x का coefficient हो गया B और यह हो गया C इधर x का coefficient a equal to 1 b यहनी x का coefficient 9 एंटर और C गया 20 एंटर अभी और एक बार एंटर दबाने का x1 यहनी पहला रूट आया 4 और एक बार एंटर दबाए दुस्या रूट आया minus 5 पहला रूट अभी एक बार और करते हैं पहला minus 4 और दुसरा रूटा है minus 5 यह operation दुसरा equation स्वाल करने के लिए repeat भी कर सकते हैं या उससे बाहर आने के लिए mode index दबाई है और 1 दबाई है तो यहाँ पर बाहर आते हैं धन्यवाद आईसे यूडियो देखने के लिए हमार चार सबस्क्राइब के लिए